तो दोस्तों यहाँ पे देखेंगे हमारे डिस्प्ले पर fingerprint lock लगा है, जैसे अपना फिंगर लगाएंगे और ये तुरंत अनलॉक हो जाएगा। सो हेलो गाइस, फिर से स्वागत है एक नई video में। तो दोस्तों अगर आपके पास है redmi a2 mobile और उस फ़ोन में दोस्तों मेरी तरह डिस्प्ले पर fingerprint lock लगाना चाहते हैं तो कैसे लगाएंगे। जैसे कि दोस्तों मैं आपको बता दूं, इस फ़ोन में fingerprint का ऑप्शन नहीं दिया गया है तो डिस्प्ले पर fingerprint कैसे लगेगा। लेकिन ये दोस्तों आपको बता दूं एक थीम है, ये फेस लॉक से आपके कनेक्ट रहता है और आपके डिस्प्ले पर fingerprint फेस सिर्फ आपका देख लेता है और ये इन डिस्प्ले की तरह वर्क करता है। चलिए फुल प्रोसेस के साथ में मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि अभी आपने देखा, तो इसके लिए करना क्या है, लगाने के लिए आपको एक फ़ोन में देख लीजिए थीम्स के नाम से एप्लीकेशन होगा, उस पर क्लिक करना है। और जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे दोस्तों सर्च बार का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, उस पर क्लिक करना है और यहाँ पे एक कीवर्ड लिखना है। यहाँ पे दोस्तों देखेंगे ओरिजिन एफ टी डब्ल्यू, ठीक है, इसी प्रकार का लिख लेना। ये वाला थीम आएगा, इस पर क्लिक कर लेना है और इसे यहाँ पे डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, डाउनलोड पे क्लिक कर देंगे, थोड़ा सा डाउनलोड हो जाएगा। फिर अप्लाई कस्टमाइज़ का ऑप्शन आएगा, तो अप्लाई पे नहीं कस्टमाइज़ पे क्लिक करना है, ठीक है। और यहाँ पे कुछ टिक लगे हुए मिले तो इन्हें आपको हटा देना है, सिर्फ लॉक स्क्रीन का लगा के रखना है, अप्लाई कर देना है, ठीक है। जैसे अप्लाई कर देंगे, अब थोड़ा सा वेट करेंगे यहाँ पे और यहाँ से सीधा आपको बैक आ जाना है, ठीक है। जैसे बैक आएंगे थोड़ा सा लोडिंग लेगा, उसके बाद में अपने पावर बटन को हम यहाँ पे बंद कर देंगे, यहाँ पे दबाएंगे। यहाँ पे दोस्तों इन डिस्प्ले लगा है। अब दोस्तों ऊपर यहाँ पे हमारा ये फेस ले रहा है, ठीक है, ये फेस ले लेता है। यहाँ पे इन डिस्प्ले लगाते हो तो ओपन हो जाता है।